पुरी देश और दुनिया में एक ही चर्चा है राम आएंगे 22 जन्वरी को आयोध्या में राम लला की प्राण पतिष्ठा पर सारा जैसे संसार या पुरे देश के तमाम सारे लोग एक टक निगाह लगाए हैं बैठे हैं इंतजार कर रहे हैं कि प्रभु की वो प्राण पति पड़ेगी और ऐसे यग्य में साक्षी बनने के लिए हमारे साथ मौझूद हैं पंडित धिरेंद कृष्ण सास्त्री जैने आप प्यार से कहते हैं अपने बाबा बागेश्वार जी अधन्यवाद आपका और आपके सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद भाया जी बहुत अद्भूत कहें अब तो कह रहा हूं कि यह द्रशक कितना सुनदर है देखें पीच्छों वाह अद्भूत हम पहले लोग कहते थे राम लला हम आएंगे मंदर वहीं बनाएंगे अब लोग बन गया है अब राम लला हम आएंगे कृष्ण जनम भूमी जाएंगे आपके साथ अच्छी बात है कि एक जगे सा दूसरी जगे खोल देते हैं मैं आऊँगा वहां भी आऊँगा लेकिन एक बात आएंगे राम के यह जो धनुश वाली है या वो थुमक चलत राम चंदरबाज कौन सा अच्छा लगता है राम तो वीर हैं रगुवीर हैं हमें तो बहुत पुसंद है वीरता इसलिए वरतमान समय के लिए वैसे तो राम लला ही प्रीय है राम लला वो निश्चल है लला लला वो निश्चल है राम ही के वरतमान समय में प्रतंचा पर चड़ाए हुए कान तक तीर वो तीर जो भेदन कर दे अधर्म का अधर्मियों के उ लोगों को नहीं मारना। उनके विकार अंदां को मार रहें इसलिए विचार बदलने की बात करें All यह को तो Genebic prés आना विकारों पर विचारों परिमारत बीकार मिट गये विचार बदल गये तो राम का यह तीर का प्रथंचा का यह ख्रह यह विग्रह मणों शफल हो गया फिर राम की चित्र की नहीं चर्टर की जरूरत जो है इस देश को वो पून हो गई और हमारे कोई बिरोधी नहीं हम किसी के बिरोधी नहीं हम सब के हैं और राम सब के हैं यह सिद्धान्त प्रतिपादित हो जाएं इनना एक शब्द चल ला है आज कल वे राजनीत में भी घुप चलता है कट्ण कट्टर राजनी ते कट्टर देश भक्त कट्टर हिंदू हम कट्टर मानवता बाथी तो फिर कहें के लिए धनुस किसी तरफ बिलकुल जरूरत है अगर यह जरूरत नहोती तो रामजी क्यों लेते रामड ही कीं मरता? रामड तो प्रतीख है ना उस बुराई का उस भाई की प्रतीख जितने लोग हैं उनके आइंदर जो बढ़ा हुआ एंकार है उसके यह बिग्र है बहुत जरूरी है उनके विचारों को बदलने के लिए बिकारों को मिटाने के लिए सत्विचारों को जगाने के आपसे लोग डरते भी हैं कहते पता नहीं कि कौन सा हिंदोस्तान हिंदू का कट्टर वाला तो कुछ लोग आपसे सहम जाते हैं बने इनमानत जलद जडगये तीन दिन भी बोले राम सकोप तब भैविन होळ नप्रीप हम नहीं कह रहें अब रामायर गलत होगी तो हम बदल जाते हैं भैर्न न करूं काहू सन कोई राम प्रताप विशंता फिर हम बैरने कैडेरी नहीं आरा कोई कोई ने हम किसी के सट्र हम लिकिन विचारों के आप कर आपके विचारों के विचार विचार ठीक है। नमान जी का का마 क्या विकारों को मिटाना, बिमल मती करना, स्री गुरू चरन सरोजर निजमन मकुर शुधार, बर्नाव रघुबर बिमल चस, मल को हटाकर बिमल कर देना, यह अनमान जी का काम है, हम अपने इश्ट के आराध्य के पद चिन्नों पर चल देना, तो प्रेम से करें गेंगे ना, हमने कभी चक्का जाम की बात ने की, हमने सिर्फ अपने मन की असान्ती के जो उदभाव हैं, उन भावों को मिटा करके सदभावों को जगाने की बात की, कभी कभी हैदराबाद वाले आपके खिलाव क्या बोलते हैं, आपके विचारों से एकदम उदर वो कट्टर हो जाते हैं, उल्लू को दिन से परहेज हैं, अब आप लेगे वो को उल्लू कह देते हैं, उदाहरन है, हम तो गाओं के आदमी हो, उदाहरन उपर बहुत जीते हैं, हमारे पास ऐसे उदाहरन है, हमने कहिए, अच्छा जब मैं आगे बढ़ता हूँ, आपको तो निमंत्रन मिल गया ना, बहुत नहीं मिला, अब का बताएं, जिchnको बुलाते हैं, वही जाते हैं, सब नहीं जाते हैं, जिनको मिला वो नहीं जा रहे है, तो क्या कहेंगे, वो बड़े बाले अभागी है, जितना कोई नहीं हो, उनसे बड़ा आभागी, जिस दर्शन के लिए लाकों पर लोग चल कि यह नहीं देख पाए हम उन भागसाली लोगों में हम देख रहे हो हम जाना छोड़ दें निमंत्रन की भी जरूरत नहीं है यह वहां तो पहुंच जाना चाहिए लेकर हां प्रसंट्रस्ट का प्रोटोकॉल है बाइस्तारीक का उसको निभाकर फिर खूब दर्शन करना चा और फिर वो स्वामी निश्चला नंजी ने कहा कि सब काम मोदी जी करेंगे तो क्या शंकराचार जी जाके वहां थाली बजाएंगे वह हमारे धर्म के पल्धान मंत्री है पुरीबाले मिश्रम बहुत ज्यानी बहुत अद्भुत हम जगद गुरु तुल्षी पीठा दीश द्धर्म चक्रबर्ती पद्वे विगुशन गुर्देव भगवान के बाद न्यायपून तरीके से कोई हमसे कुछ है तो पुरीबाले संकराचार जी का नाम बहुत होता है सिध्धान्तिक बात सास्त्रोक्त बात नयाय के भी ज्याता है तो वह अद्भुत है उनके विचारों पर हम कुछ कह नहीं सकते हमें राम जी को देखने जाना है मुँएं जब हैदराबाद आती हमारे सरकार अठूलित बलधाम है हम उनके नहीं सब्सक्राह अचा वो जो कह रहे हैं कि राम जंज जी मांसा हरी? इसलिए उनकी मती खराब हो गई और भगमान इनको सद्गती दे और सुद्ध मती दे यही शुर्षे प्राथना है प्रभू शीराम को जानो पहले, राम चृत मट्पढ़ों, गड़ों, समझों खेल ही , केले सकल नर्प लीला, लीला तो करते हैं लेकिन प्रमात्मा ने अमर्यादित काम नहीं क्या, वो ब्रह्म जो सत्रु के साथ भी अमर्यादित काम नहीं करता वो ब्रह्मन नारायन नर्वन कर आया वो ऐसा कारे करेगा मुर्खता पूर्ण बात है ना राम को जाना है ना उन्होंने रामत को जाना है उन्होंने बोलना भी नहीं चाहिए उन्होंने तो ना बोलने का दिकार है तो जो खाते हैं वो जो खाते हैं राक्शश बुर्तिया है, उनको कोई समझा भी नहीं सकता है, पस्मों के नियम है इंसानों को कोई नियम है, गाय भूकी हो आप उसके सामने सेर का भोजन रख दो, वो नहीं खाएगी, सेर भूका हो पीजा रग दो नहीं खाएगा आदमी को कुछ भी दे दो सब खाजाएगा ज्यादा समझाओ तो मारी खोपड़ी खाजाएगा जिसको जबते थे उन्होंने हमको जो है सउपी थी हमारे पास संपत्ति के रूप में यही है आपके पास तो लोग कहते हैं कि अच्छा आपने बताया संपत्ति के नाम पर लोग कह रहे हैं कि कुछ लोग हैं जो हम कहीं देख रहे थे नेट पर तो लोग है कि यह सबसे महंगे कथावाचक, सबसे प्रसिद्ध खतावाचक और यह डोगरे जी थे जो खुद बना के खात हैं ना हम महेंगे हैं ना हम प्रशिद्ध हैं सिद्धी और प्रशिद्धी राम जी के हम जिनकी नाम से खा रहे हैं जिनकी नाम से चल रहे हम कुछ भी नहीं हम एक गिलहरी की भूम का निभाने वाले माइक सिष्टम रही बात महेंगी आमी सस्ते की हमने कभी दक्षना नह को बुरा भी नहीं लगता हुमभी इमानदार आदमी है हां को बुरा भी नहीं लगताए कोई दे दिता है मना नहीं करते हमारे पीछे 5 लाख लोग प्रती दिन हर मयने भंदारा पार हैं 5 लाख लोग 150 नज्जान बेटियों का विवाए करा है 5best मार्च में उन गरीब और दो आपकी दक्षना से हम उन बेटियों का घर अगर बस्वा पार है। गरीबों को अगर भोजन दे पार है तो हम मेहगे ठीक हैं। तो करें कथा वाले वो सबसे मेहगे वाले हैं। अगर उनको लगता कि यह महेंगापन है COME MEH, WE'RE हम बहुत ठीक हैं। लेकिन हमारी कथा विकाव नहीं, हमारी कथा विजनेश नहीं है, हमारी कथा व्यापार नहीं है, और हम कोई एक्टर या अविनेता अविनेमंच करने वाले व्यक्ति नहीं है, कि आप हमको दक्षना की दम पर बुला लो, आस्था की दम पर बुलाओगे, तो बागे सुर पी होगे हम तुम्हारी घर चले आएक़ ये भक्त का हेंकार बोला या तुम्हारे प्रभू की तो तो वहां पर दो बहुत सारे लोग में कहा होगा कि आप सुनदर विक्षित वाले वस्तर भी आपके और आपके कपरों की नाम पर कम्बल है? यह तो आपने ना कहा कि वो जैसे सुदामा से और राम का करिशन का है, समवाद हूँ है लेकिन आपसे पूछाएँ लोग कहते हैं आपसे हम जीत नहीं शकते ये तै है ना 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 ये कता ही नहीं मैंने आइसों सुन्दर क्या रहा हूा है आपको और तो खुझ क कम कोई कि कहा है लोग बोलते अपनी अपनी मथी से सब्शूर्ण की दुर्ष्टी है किसी को सुन्दर गज़ा गज़ किसी को बाकनभा गनधिक, हम दोनों सुनते, किसी को ढौंगी भी दिखाई दे cam किसी को ढौंगी कहते हैं, वह कौने ही송 वह उनकी मति विचाल। में आपको शास्ताव थिशाल। में लेकं कि वह शोद को नहीं देख पाए कि दूसरों को देखने चले हैं, तो वह हैं कुछ भी नहीं। वो उनकी मती है और कईयों की मती डिस्टर्ब हो जाती है सुमती नहीं है उनके पास इसलिए उनकी बुद्धी ऐसे उनको क्या कहेंगे जो यह कह रहे थे कि भई विग्रह तो रहे वहाँ पे रामलला का है तो फिर मूर्ती की विग्रह है पर दूर से शब को दर्शन हो पाए उनकी जो विपक्स के लोग है रामलेला के आप भी जानते हैं उनकी क्या जरूरत थी मूर्ती की हमारी मती अगर आप पूछो हम आप ही की मती बूछ रहे है तो बहुत जरूरत रामलेला चोटे थे तो 500 साल तक पारेशान किया अब थोड़ा बड़े हो गए ठिकाने लगे अब एक बाड़ में समंद्र शोक सकते हैं तो तुम्हारी नानी याद आजाएगी इसलिए सावधान अजर यह कथा में आजकल रोचकता पैदा करने के लिए होता है यह वीरत्त जगाने के लिए होता है क्योंकि आज तक की कथाओं में सर्फ राम को रोते हुए बताया हा स जीते हे सीते हमारा रामिर है हम विर राम के उपाशक रगवीर है अब अगर रगवी ईह तो ल engines में हमारे इस्टमहा वीर आप बार बार यह कहते यह बार बार गुछन और भार दिखा मुद्ध को बार बार देश कञिए है सुन्दर है नजिया परवते पहाड़े आप अब हमें पता नहीं कि अब आपने सुना नहीं हमें तो बहुत दिख रहे हैं ऐसे खरदूशन एक अनाम बताई हैं सब कुछ है राम राजी की स्थापना की और भारत बढ़ रहा लेकिन राम चरतमानस को फाड़ा जा रहा पा राम मंदर की जगए एस्पताल बनने चाहिए यह खरदूशन नहीं तो कौन है यह रामर के खांदान के नहीं तो कौन है जो राम को मासाहारी कहते हैं जो राम के होने के सबूत मांगते हैं अरे राम से तू नहीं है राम से तू है यह जानने हो समझने को मजबूर नहीं है समझने को तयार नहीं यह खरदूशन के गय गुच्रे बेटे हैं अगर यह भी कहें तो बहुत कम है इसलिए हम कहते हैं हम वीरत्त के उपाशक है राम भीर है रगुवीर है हम उपाशक है हां हम क्रोध ही नहीं हम कट्टर भी नहीं अतिकटर है राम जी के शेवक और हम सामंझस से बैठा लेना चाहिए और पर जब सामंझस ना बने तो सामंझस ना बैठाने बाले को मिटा देना चाहिए इतने लोगों को कुछ सिधर जाएंगे कुछ सिधर जाएंगे और अगर दिरिष्टे से सब को समय दिरिष्टे से सब को देख लिया जाए तो क्या रही अच्छा हो जाएगा बस बोरा मंदिर की स्वागत कर लें तो क्या बोरा हो तो सुप्रिम कोट ने कह दिया तो अब तो सबने मान लिया? अचा ये एक बाइब बदाये, कुछ लोग ये कहते हैं? अब सबने मान लिया, तो फिर ये प्रशन क्यों जो अभी आप ने पढ़ ही कुछ देर पहले सबने मान लिया ये प्रशन उठाने वाले को तो फिर यह राम के उपर उंगली उठाने माला है तो राम चरित मानस को फार कर क्या लगता है कि राम के चरित्र को या राम के नाम को या राम के अस्थित्तों को कम किया जा सकता है कम नहीं किया जा सकता है पर दाख पोंचाया जा सकता है प्रभाव तो घटाया जा सकता है राम मिटे नहीं पर पांद सो सालों जोपडी में तो रहे राम हटे नहीं ये आस्था पर चोट होती है आस्था पर तो चोट पहुंची है हमारे जैसे साधारन लोगों के जीवन में तो मानों एक काली रात ही थी हमारी आस्था उनसे वह हमारा बाप है और बाप अगर बीमार पढ़ा या जोपडी में पढ़ा तो बेटों को तो दुख होगा साधा आप भी एक पिता के पुत्र है तो आपको कश्ट हुआ होगा ये परम पिता है हमारी हमें तो कश्ट हुआ इस देश का नायक है और किसी को अगर कश्ट नहीं हुआ तो ये उसकी दुर्दसा की बात है तो ये बात सही है कि हमारे आदिपुरुष या हमारे पिता वही है हम सारी उनकी संतान है ये बात आप सब है नचावत, राम, गुसाई, बंधो, कीट, मरकट कीनाई सब के राम है राम के सब है पर जो बेटार बाप को भूल गया उसको परचय करवाना गुरुओं का काम है वो हम अपना काम निभा रहे अब निभा कैंसे रहे परैम से भी कथा सुना करके भी और चमत्कार दिखा करें भी और supportने पर उनके तरको काटकर बाणी को बान बना करें अब बस, बस बस यही ठीक है, लेकिन तीर को उठा लेते हैं आप ये तीर नह उठा करें कभी हमने तीर नहीं उठाया बानी को बान बनाया है, यह मत भूलना, पानी को बीना भी हमने बनाया, बानी को बनाया कुछिक्ड आप बहुत सुन्दै रशोता है। बहुत सुन्दर हुमर आपका Ayawot Shumar Retrievane है आपका इसलिए हम आपके औहयत तारीप आकरशन के लिए भी नहीं की नहीं यह बहुत संद helps मैं कथा का है तो यह बीनाम हमारी बानी है outभी हम्राम भक्तोंकी बताना चायते किट बील नम年 बाण भी सिर्फ परचाय कराना प्रभुजी बात हो रही है संदर्व याद आया 1960 के आसपास का है वो एकदम से बात्चीत में ध्यान आ गया विनोबा भावे जी 1960 में गए और जो जो डकय दस्यू थे बीहड में गए और उन्होंने उनको कहा कि बुख्यधारा में आये और व आयर नकर काहू सनक हुई रामप्रताब शॉम्ता कि और ॥ो ये बात महां पर उन्होंने कोठ की नियुख कंती है यह स्व पर इसके द्रिश्टी के बाद भी बहुत लोगों ने लाममंदर यह可ई है । लोगों ने ये कहा यह अप Verbend अपने घरों से निकलो अबिन्न मसजदें बचाओ जगे जगे मसजदें बनाओ वरना ये तुम्हारी हुकूमत को छीन लेंगे क्या बेहुदी बात है क्या बेतुकि बात है इससे ये सिद्ध हो गया कि नस्रिश चौपाई के या इस विनोवा भावे की वारता जो राम चरित मानस की चर्चा है, संदर्ब है, उससे ने कोई लेना देना नहीं, यह साम दाम के आदमी नहीं है, यह दंड के आदमी है, राम जी का यह प्रभाव है, राम जी का यह चरित्र का यह सिद्धानत है, राम जी पहले बिनाय करते हैं, जब बिनाय से नहीं मानता है तो प्रभाव बतलाते हैं फिर बान उठाते हैं और शमुद्र को भी छिकाने लगाती है आपके लिए राम की संदर्व में जो बात करें तो राम चरित मानस आप बार बार कोड कर रहे हैं लिए को आपके लिए उसी को time जिंतिया आपको प्रभावित करती हैं राम की संदर्व में या हमारे लिए नाते है करो सो भेग दासमें . सरंदर , सरनागति , कहाणी खतम . मेरी गाड़ी तेरे हवारी , तू जाने , तिरा काम जाने हम आ गए , שाहो तार दो , जाहो मार दो , जों मन का tumor , हम तुमारी प्रेयसी , हम तुमारी पुत्र , तुमारी पुत्र . सब ना दे तुम संग चोड़े नेह लगाई तुम से अब हमारा कोई ले ना दे हमारा अधिकार खतम हो गया है अपनी जंदिगी का तो हमें यह लगता कि वो हमसे ऐसा करवा रहा है तो चमतकार जो आप नेक शब्द इस्तमाल किया था वो चमतकार इसी संदर्ब में करते हैं या होता है या गाम जी के लिए करवाते हैं हमारे पास गौड गिप्टिट है हमने कोई तपस्यानी की हम ये शुर नहीं हमारे पास कोई ऐसे शिद्धी नहीं हम कोई महत्मा भी नहीं हम तो एक दासानू दासें गुरु जी ने जो हमें दे रखा उश्पुरशाद का प्रभाव है कि लोग आते हम उनके मनोभाव के बारी में बता देते हैं यूं कहें तो डमरू बजाना डमरू बजाकर लोग आते हैं उससे हमने राम से जोड़ देते हैं हमें अच्छा लगता है कि किसी बिचड़े-पिचड़े को हमें पता है हम भारत को सुधार नहीं सकते हैं खॉस्पीटल बंद नहीं करवा सकते हैं लेकिन आर विखरे हुए लोगों के चेरें पर मुस्कान ले आए हमारा काम हो गया ठीक है लेकि जब आप यह करते हैं चमतकार तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि सनातन धर्व्का तो जो विराट स्वरूप है न फ्रकति पूज यहें की आ राधना है जल देते हैं तुल्सी है हम आराधना ही बतलाते हैं हम अपनी आराधना नहींfar नहींतलाते साञदल करने लगते हैं हम जैसे को तैसा सठी साठ्यम समा चले वो फूंक लगा के ठीक करते लोगों को खुदवाते हैं हम उनके दिए एक ठीया नया वर्जन लेकर के आ गए हमारे अनमान जी का भी तो प्रभाव देख लो यारो तो मैं धर्म बदलने के क्या ज़रूरत है बस यह प्रियोजन है हमा रीख देखा नहीं पर हम रीरल वाला दिखाएंगे यह हमने अपना देखा इसले बहुता उनके पास क्या वो जन पद अपना बाला तो हमारे पास जो है हम इश्वर नहीं है बगवान या महतमाय सत्धी नहीं पर जो है वो किसी से कम है इतना ओतना कह सकते से बदलते रहें आपको देख देख करके बदल रहें है हाँ यह बात अब अच्छ होई और रामकत्हा का प्रभाव भी नहीं होता है यह हैं संत महात्मा जो पैर अपनें अंदर कर ले को और उसका सुनने का प्रभाव कुछ और बढ़ता प्रभु जी लोग कह रहे हैं कि सवाल ये पूछा है कि सियासत जो है उसमें राम को लाने की जरू है विपक्ष तो अकसर ये बात कहता है वो जो है राम को सियासत में लाते हैं दो दंड है, धरम दंड, राज दंड, धरम से राजनीती चलती है, राजनीती से धर्म नहीं चलता, एक सिद्धान्त पहले ये समझ ले, राम से राजनीती है, राजनीती से राम नहीं, भारत के जगे हुए लोगों को इस सक्कर सुगर रूपी परहेज से बचना है, कि राम राजनीती का विशय नहीं आस्था का विशय राम बोट बैंक नहीं है राम पाबर बैंक है राम किसी की बापौती नहीं है राम व्यापक है राम सहज है सरल है सुशील है सुजान है लेकिन सब के सोला गुण है पूरे संपन लेकिन सब के सब के तो फिर विपक्ष के भी है व पक्ष के भी हो आप दो फिर आप पिर वह सवाल करते कि अगर वह गंगा में डूप कि लगाएं अगर यह जनिह पहने फिर हमने नही ये राजनेतिक विश्य है, ये टिपणियां राजनेतिक है, एक दूश्रे को नीचा दिखा कर खुद को शुपरबाबर बनाना, ये राजनीति है, और सत्रू की भी महमा गाना ये धर्मनीति, ये हमने राम जी से शीखा है, अपने आचारे चरण से ये सीखा है, तो कोई सत् अप्पे भी नहीं ले जा रहे हमारे तो कुछ हिंदू भी आगी के लगे अपने अपने ठटरी के बरे नकटा ना काटने ही हो गहें अपने जो अपने होकर जिनके फुरुवच राम की पूझा करकर के मार गया है जिनकी माता जी सीराम चंदरकालु भजमन से प्राता काल का प्रारंब करती थी वो कहते राम की प्रमार देऊ ठटरी के बरे हमारे दो अपने हमारा सिद्धान्ति इनकी विचारों को बदलना है और राम पर श्यासत नहीं होनी चाहिए तो इस देश का एक करेक्टर है मूल है यह मात सच है कि मैं तो खुद कहता हूं कि इस देश के जो नायक है लोक नायक है सांस्कितिक पुरुश है अगर आप नहीं वानते हैं भगवान राजा मान लो लोक नायक है तो एक शब्द हमने 47 में लि क्यों करते हैं आप हिंदू राश्ट की बात करते हैं विवकुल पर है नहीं है नहीं फिल्कुल नहीं स्ब्द ने मतलब कृष्ण बिरोदी, सेकलर का मतलब साधू संथ पाहंडी नहीं, ये इंनको बता रह weगए शेकलर का मतलब यह भी नहीं है कि आप राम काल्पनिक्स ऐ है सेकलर का मतलब यह भी नहीँक नही较 एक राम-चरत मानिस पर उंगली उठाू, सेकुलर का मतलब यह भी नहीं के फाड़ो और जलाओ सेकुलर का मतलब यह भी नहीं है के आप जो है मंदरों के उपर टिपनिया करो या मंदरों को धुस्त करो सेकुलर का मतलब यह भी नहीं है के सनातनिय बहु बेटियों को प्रायोजित तरीके से फसा करके उनके 35-35 टुकडे करो और शेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि आप पागिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाओ सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि राजनीती के लिए तुम राम के हो जाओ फिर रामर के खांदान के बन जाओ सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि तुम कृष्ण की जले कंद्स के गुनगान का सेकुलर का मतलब ये भी नहीं है कि तुम समय के साथ साथ सभी मजभवों की हो जाओ सेकुलर का मतलब है जिसे जो अच्छा लगे सु माने अपने अपने राम सेकुलर का मतलब है तो आपने जो आंतिम वाख के बोला कि अपने अपने राम तुम्हारा अपने आस्था उस पे रहो डटे रहो जीज़ग हम नहीं है जाप बिरोधी पता नहीं भारत के लोगों ने हमारी चबी क्या बना रखी है जो आप कहेंगे ना कि पाकिस्तान को भी हिंदू राष्ट ब भाई ये राक्षस है लेकर परम भक्त अब वो आ गया तो बानर भालू बोले कान में अरे भेद लेने आया है भेद लेने पठवा दससी सा भेद लेने आया है मारे जाएंगे हार जाएंगे राम जी कहते हमारा सिद्धान थे सरन में आया है वो भेद लेने आया अब वो मा पागिस्तान वाले बैसे ही कंगाल है, तो हम मना थोड़ी कर देंगे, आओ यार वेलकम टू यू माइडिया, अच्छे संबंद होने चाहिए, बेज जग अगर वो बना रहें तो, बना रहें तो काइदे में, तो फाइदे में, काइदे में नहीं, आप संदेह करते हैं, बिल में बात नहीं कर रहे हैं, हम करें समाज में, अब नहीं समाज में, समरस्ता को लेकर बात हो रही है, क्योंकि समरस्ता की ही बात हो रही है, समाजी के एक ताकी, रामंदर उसी का प्रतीक, जी, मैं मानता हूँ, तो समरस्ता की जब बात हो रही है, तो उस समरस्ता में संदेह किसी से सन्न हेना किया जाए और जब हムाना जाए कि इसमें की भाई ये ये है ये हमारे देश का राष्ट्र काना, ये पुरुषय ये अिस त्री है और इस पर कहीं कोई भेद नहीं होना प्रेम तो योग से है, जितना हम चाहें, उतना तुम चाहो, तब एकता होगी. अच्छा अगर शादी जिसों कहरें कि ये लव जिहाद है, ये रास्ता नहीं है? विलकुल भी नहीं, शादी रास्ता थोड़ी, प्रेम रास्ता है, साधी भर क्यों? प्रेम के बाद अगर शादी हो जाए? दोनों तरफ होना जाए, हिंदू बेटियां ही क्यों, कोछ उधर से भी तो आनी चाहिए आप तराजू जब पकरते हैं तो तराजू धीरे से उधर चुका देते हैं, मैं सोचता है तराजू बीच में पर रहे हैं, आप धीरे से उधर कर देते हैं तराजू भी नहीं कि मंदीर बन रहा है और आप जा रहे हैं वाजिस को अधूतामन निमंत्रण जब मिला तो पहली प्रतिक्रिया क्या थी आपके निमंत्रण हमें मिला तो हमें लगा कि ये बागिश और हनुमान जी के लिए निमंत्रण आया है कि तुम मत रहे जाना हिंदू राष्ट का विगूल तुमने ज्यान बापी, कृष्ण जन्म भूमी, संस्कृत का प्रचार, और लोगों के सद्विचार, और हिंदू राष्ट की आत्रा, हमें कागच पे नहीं चीड़े, दिलों में चाहिए यादि, आप यह कहते हैं कि संविधान में वो लिखा है तो लिखा रहे हैं लेक्र एगर वो संविधान में लिखा है, तो हमको पाणिन करने का पूरा पूरा वो है हमारे दादाओं पर दादाओं ने संभीदान शुईकार किया है हमारी पीडी दर पीडी इस भारत में रहने बाले पृत्तेक व्यक्ति को करना अति अन्वार ये है हमारा धर्म है अब संभीदान इसमें कोई सिर्थ अचा मैं पूछी लेता हूँ एक सवाल आपसे ऐसा क्या करें वो सामने वाले जिससे आपका मन मान जाए कि नहीं हाँ ये अब बदल गए है ऐसा कौँ सी चीज आपके लिए लुक्मान हगीश जैसे हम लोग रहे अहिंसाबादी और सांत परिये वैसे तुम हो जा आपके लिए अगर हम आतताई हैं तो आप हम पर टिपनी करो हमारी खेचाई करो हमारे उपर निर्दैता करो राम पर नहीं देश तो अखुबर से नहीं चलेगा ना जहागीर से चलेगा ना बावर से यह रगुबर से चलेगा गांधी से बावर से नहीं रगुबर से गांधी रगुबर मतलब राम जी राम जी मतलब गांधी के राम हां इसा नहीं कह सकते राम सब के हैं राष्ट पिता के भी राम है महत्मा गांधी राश्ट्ट पिता के भी राम है? हमारे भी राम है? आपके भी राम है, अपके भी राम है, happily वो इतना बड़ा राम भक्त है कि जब गुली लगती ही तो कोई परहेज ने, कोई दोसे लोग उन्हे समझा नहीं है हमें एक पक्षिए समझ लेते हैं लोगे हां ये आपके उपर ये हैं हम ये पक्षिए हैं हम नयाय पूर्ण तरीके से बात करते हैं समयक समरस्था एक्ता संप्रभूता अखंध नण्यवाद और एक और जाती बाद बढ़ाना ही कैंसर है जाती बात करना ही कैंसर है तो जाती गड़ना वो कराना चाहते हैं इसलिए कि वो जो हाशिये पे लोग हैं उनके बारे में ये बेतुकी बात है इस देश में जाती गड़ना से ज्यादा बेरोजगारों की गड़ना होनी चाहिए आप इ कितने लोगों पर मकान नहीं है इनकी गढ़ना करवाओ कितनी जगहों पर अत्याचार हो रहा है अन्याय पूर्वक्र जैल में डाले जा रहा है रोग इनकी गढ़ना करवाओ यार कितने किसानों के घर लुट गए फांसी लगा ली करज में इनकी गढ़ना करवाओ तो मैं ग कब घरना करवाई के ढाबल के इतिहास कितने पढ़ाय जा रहे उपण कि उनकी करवाई वहाँ राम-राज्य स्थापना की बात करते आप गर्ना जातियों की करवा रहें गरीबों की अबे रोजगारों की तरी मुझे इसकी घरना और्थ मुंदिएल खन्ड से ज़्यादा अधिक्कत है, स्वास्थ की इसकी गढ़ना करवाओ, 키ृश्पीटल नहीं है, जहां हम रहते हैं जिस जिले में, उस जिले की खसता हाल है, हॉस्पीटल के नाम पर, आज तक हम लोगों को हॉस्पीटल के नाम पर एक विवस्था नहीं मिल पाई, ट्रामा जो बारत से मित्रता रखता है उस देश का आदमी नाया हो आज तक। लेकर उस देश के अंडर का कस्ताहाल सड़क हैं। कीचर में भगते चलतے हैं, दंडबती पर कमा लगाती हैं कीचर में, बसाते हुए बापसाते है फिर नहाते हैं करने के बाद भी ना आते हैं लोग कि चलने के लिए सरकेने इसकी भी तो गढ़ना हो यार आप जाती इस देश में कब उठेकी हैं सब्दार हो जाएंगे ना समझ होने नं को तो राम भी नहीं समझा सकते कि लोगों को ने कर लिए वैंट किसी को इसी बातों पर लोगों को हमसे बुरा लगत तो मैं यह शब्द तो नहीं कहुंगा उनसे हुई जिन्हों ने तालाप पानी पर प्रतिबंद लगाया गोड़े पर चंड़ने पर प्रतिबंद लगाया शादी में बैख्ट नहीं सकता हुई हमको लगता है कि इस देश में लोगों ने समझाने राम राज्य को ना राम को जिन्होंने यह किया मुर्खता पून किया हम इसके वेरोध में हैं लेकिन सबके अपने अपने कायदे हैं लेकिन आपको जो अधिकार है उस अधिकार का दुर्पयोग भी दोना हुई मंदिर में सबको प्रवेश बागे शुर्धाम पर हैं बाकी की पता नहीं होना जब हमने मांग की हो किसी ने हमको चर्चा की बहुत बड़े भारत के व्यक्ति में कि आप क्या चाहते हैं उनका राम मंदिर में कुछ सब समाजों की लोग रखो पुजारी की रूप में तो उसकी आखेंट डबा गाएं कि आप ये क्या बात बुर रहे हैं आप हो कौन हम अपर हम हिंदू हैं सब जाती का एक दोडिकती रखो उसको भी आरती करने का अधिकार है है आरती पूजा करने का अधिकार सबको रहे किसको नहीं पर जो परंपरा है परंपरा का पालन वेदफाट नियम परोटोकॉल जिस पध्धति से सास्त्रवनोंवे पूजा बतलाई उस पद्धती का अनभाव किसे उसके जो आचार्य वैठी हैं वहां पर जो बैठे हुए है गुडग है राम मंद्र का ट्रस्ट भी है ट्रस्ट निर्णे लेगा कि यह योग है योग योग का निर्णे ट्रस्ट लेगा योगता में अगर सब पास हैं तो सबको अधिकार हमें अधिकार बोलने का है किसी के ऊपर अधिकार हम नहीं जता सकते हैं किसी के ऊपर हम आपके ऊपर अधिकार नहीं जता सकते हैं कि आप हमसे प्रश्ण नहीं कर सकते हैं आपको सीट मिली यह प्रश्ण करने की तो आप करोगी आपको लगता है कि हिंदु धर्म में सनातन में सबसे ज़्यादा परिशानी अगर हुई तो ये इसी जाती ववस्था से हुई जाती वात से हुई हुई सबसे ज़्यादा जाती बात से हुई हम तो भारत अखंड़ता की बात कर रहे हैं एकता की बात कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं क्यों भाग रहे हैं और इसका एक solution जात जाती गरना नहीं है जाती गरना अगर होता तो कहीं अभी आपने शुना है आपकी ने दिखाया होगा कि किसी प्रदेश में जाती गरना हुई है वहां सॉलूशन मिल गया होता है साहिद भिहार में एक दो सवाल दस उसके बाद चमतकार आप जब करते हैं तो आप यह मानते कि चमतकार जो है वह ज्यादा महत्तपुन आपके पूरे जीवन में रहा या आपका जो कथा वात्चन भगबत करपा भगबत करपा गुरू करपा चमतकार से लोग अट्रैक्ट हो को वे नमसकार करते है चमतकार से लूग हमाय पास चमतकार है हमाय पास तो समाधान है क्योंकि हम जादूगर नहीं है कि ताली बजवाने के लिए अपको आपका नाम यह आपका परिषानी बताए और ताली पिटवा Просто आडता खारंदे नाम बताने बाली हम जादू गी नीस ही के बारे में कुछ कह नहीं सकते है बब अपर भगवत करपा कुष्णा कुष्ण लाइट है तब तो चार लोग उनके पासे अब जादा है यह निंदनल आ हमारा नो सब पर कुछना कुछ तो कर पा है आप यहां बैठे आपके नाम का आदमी होटल में प्लेट साप कर रहा था तो आप पर कुछ तो कर पा है कि आप धीरंद कुछन सास्त्री से कुछन कर रहा है कुछ तो है भाईया जी कहें अलो हाँ जले हुए हाँ आपके भी हाँ थोढ़े जल्य क्यों बोलना किसे हाँ जलें एकन सब्सक्राइब आदमी आप वो डरते हैं जनके हाथ कम्ज़ो रहा हम पहले आग जलागी थी हम तो सनातन की आग में पहले ही जले बैठे है हमारे तो कूट-कूट रंग-रंग DNA में खुन-खुन ब्लेड-ब्लेड में सनातन जला हुआ है और राम का प्रचार जला हुआ है हम राम के प्रचार को करके ही मानेंगे रामत को हम जन-जन में जगा के ही मानेंगे रही बात आप जो शंकेत करना चाहर है, किसी से कोई विरोध नहीं, किसी से कोई धिक्कत ही नहीं. हम तो कहते हैं, जिसमें छंता हो, परची बनानी चाहिए, प्रशाद हो करपा हो, पाखन डना हो, करपा हो. तो, हमारे दम जितनी हैं, जिए हमारे हमारा अक्सरते का कुश्टा है खुट से हमक्सर अपने बार बता हूँ आपको हम पहली बार बता हुता थे से कुश्टे करते हैं। तब हमारे भीतर का धीरंदर कृष्ण में बोलता है बेटा, तुम से अगर एक भी भूल हो गई तो दसों सालों तक कोई महतमाओं पर भरूशन नहीं करेगा, इसलिए कभी कोई भूल ना करेगा जो पाखंडी है उनकी तरह इशारा है आपका किसे पाखंडी है कौन हमारी नेजन में हमें कोई मिलाने और जो है परणाम परमात्मा उनको देता है यह सारा खुद की तरफ है बिल्कुल एक दब कहीं आप हमको तो नहीं पाखंडी कह रहें नहीं मैंने एक शब्द भी नहीं बोला आपको तो पर पोटली घोली जाए इसी में हमारे वारे में हम सब अपने बारे में पूछते और इसी में हमारे सोला साल गुजर गये हैं बस हमारे वारे में हम सब कोई इस फूछता है हमारी इसमर्तियों में सब अभावकी ले अप तो ठीक है उनको याद करते हैं हर पल अम उसी खोई हुई जिंदिगी में रहते हमको बहुत मजा आता हम बहुत inside आदमी हैं आउटसाइड हमारा कुछ है नहीं जाता है, इंसाइड हम जीते हैं, किसी से आपको लगता होगा, पता नहीं आपकी मन में ऐसा क्यों परशनाया, कभी भी हम किसी का विलोधने करते हैं, मैंने इसलिए पूछा, क्योंकि जब आप आभाव शब्दे इस्तमाल करते हैं, और आज जाव आप खड़े हैं, जब शिखर्पा है, शिखरस्त पुरुष्ण नहीं है, ये भगवत करपा है, भगवत करपा, गुरु करपा, जहां हम खड़े हैं, ये बहुत खतरनात चगए पक-पक पे गिरेंगे, और गिरेंगे तो लौटके उठेंगे, अब हम बहुत खतरे में खड़े हैं, परिवार भी दूर है, विरोधी ताक्तें भी भयं करें, मौका सब को चाहिए, इर्शा करते हैं लोग आपसे, खूब, मज़े से, हमारी इर्शा किसी से, हमसे लोग किसी से, मज़े की बात ही है, लेकिन हम उनको भी धन्वाद देते हैं, वो हमको सिक्षा दे जाते हैं, जब भी बोलते हैं, आजपास की टीम हमें वीडियो दिखाती है, अब आपको लगता है, सही समय है कि आपके साथ कोई साथी होना चाहिए, जीवन साथी के तर्फ, क्य आप दरबाल लगाओगे, इतना ऐसे गुरु ने क्या कहा था कि इस वर्ष के बाद ही, गुरु देव भगवान ने कहा था कि विवाय करना है, टाइम कोई फिक्सिंगे, चौबिस में नहीं होता, अब ये कह नहीं सकते, अगर हो जाये तो कल के दिन कौन ये वीडियो जू और हाँ, उसमें बरातवालों का भहिया जी कहिन हो जाए, अरे जब वो तो जहां सो लोग वहाँ भहिया जी पहुंच जाएंगे, अंतिम सवाल दो तीन जल्दी जल्दी खतम करते हैं, बिलकुल क्यों कि पीछे भीड़ है आपके, उनिस सो चौबिस की, यानि दो हजार ट कोई कैसा थाorter का समभावना करते हैं? पहारत के लोग जोट लहाँ किसको लगता है कि आप कि अ किस राज़निती पर कोई चिप्षडई नहीं है तो मैं इसके लिए दूसरे इंटर्व्यू का इंदजार करूंगा और जब मैं यही पहला प्रेशन पुझे वो दूसरा हाथ इसका मंदर भी है मत समझ ले ना कि जो जीत जाए उसी पर उठाए हम यह ना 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 मैंने यह नहीं कहा यह आपने कहा अंदर है ता उसको दोनों ह निशब्द तो बुलेंगे नहीं तो निए भारत यात्रा कर रहे हैं निशब्द राजनिता आप आप बहुता और इंटर्व्यू और आप उठाओं बारे इंटर्व्यू किसी भी इंटर्व्यू में बोला वेक्ति, विशेश, उनकी धीति, कार्यविधि, यात्रा, कि राजनीती से संपन्द कि लोग केते हैं कि आपके बारे में कि आप बहुत जबरदस्त मार्केटिंग के भी आदमी हैं बिजनस आप समझते हैं और टेलिविजन बहुत अच्छी तरह से जानते हैं आप लोगों का यह ज्ञान और यह भ्रहम भरकरार इस्वर बनाए रखें टेलिविजन तो आप बहुत अच्छा जानते हैं एक ही दो लोग हैं जो इससे पहले में राजनीत में भी एक ही दो लोग हैं और आपके साधू संत समाज में भी एक ही दो लोग हैं जिन्होंने टेलिविजन को बहुत अच्छी तरह से समझ लिया उसमें से लोग कहते हैं कि तेले विजेन को बहुत अच्छी समय नहीं हम बहुत ही सहज बस जीते हैं आपने कहा के इंटर्वीю लेना कोई तैयारी नहीं बैट गए इंटर्वी लिए जो न्यायपूर्ण उसके खरीदार, इस दुनिया में जो शत्त बोलेगा उसके खरीदार निश्चित होगे. ये तो सच है कि इस पोटली में बहुत सारा चीज़ें हैं, बहुत आशिरवाद है, बहुत पूने है, बहुत प्रताप है, बहुत तपस्या है, प्रभु इस तपस्या को आगे अक्छून रखे किसी की नजन न लगे, बहुत आगे बढ़ती रहे, लेकिन ये बात सच है कि ये दो हाथ किसके लिए आशिरवाद के लोटते हैं, ये प्रशन जरूर रहे गया, लेकिन इसको फिर कभी किसी दिन के लिए मुल्तवी करते हैं, ये प्रशन छोड़के फिर वाकी, उसमें भी ज जाधा रहेगा, मिलेंगी, सिता राम होगी, सिता राम होगी आपसे, बहुत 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 आपका आभार, आपको बहुत बहुत साली,